शुरू करने से पहले अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें। साथ ही हमारे चैनल की सारी नोटिफिकेशन जानने के लिए नोटिफिकेशन के इस आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, Karma Ayurveda के YouTube channel kidney treatment without dialysis में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल पर किडनी की बीमारी और उसके आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। आप लोग जिस तरह हमारी वीडियोस को पसंद करते हैं, जिस तरह कमेंट कर वीडियोस का हिस्सा बनते हैं, ये देखकर हमें बेहद अच्छा लगता है। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके सवालों के जवाब लेकर, जहां हम किडनी से जुड़े आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करते हैं। पिछले हफ्ते के हमारे गुरुवार और शनिवार एपिसोड्स को प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमें उम्मीद है हमारे जवाब आपकी जीवन शैली और आपके स्वास्थ्य में थोड़ा अंतर जरूर लाते होंगे। इसी उम्मीद के साथ हम आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं। हम आपको बता दें, आप चाहें तो आप अपना नंबर भी कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें दे सकते हैं। हमारे एक्सपर्ट खुद आपसे जुड़ने का प्रयास करेंगे। किडनी रोगियों को कोविड नाइन्टीन की महामारी में अधिक सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि स्वास्थ्य विभागों का मानना है कि जो लोग पहले से ही किसी बीमारी से ग्रस्त हैं, जैसे डायबिटीज़ या किडनी की बीमारी, उन्हें इस वायरस का खतरा कहीं ज़्यादा है। तो ऐसे में आपको हमारी सलाह है, जितना हो सके बाहर जाना अवॉइड करें और किसी बीमार व्यक्ति के संपर्क में कम से कम आएँ। इससे पहले हम आज के सवाल जवाब शुरू करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल से जुड़ी सभी अपडेट पाने के लिए स्क्रीन पर मौजूद बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए शुरू करते हैं सवाल जवाब। आज का पहला सवाल, क्या किडनी रोगी आइसक्रीम खा सकते हैं? ये सवाल हमसे किया है Toral ओडेरा जी ने। Toral जी, हमारे शो में एक बार फिर आपका स्वागत है। सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। गर्मियों का मौसम हो और आइसक्रीम की बात ना की जाए, ऐसा कैसे हो सकता है? आइसक्रीम सभी को पसंद होती है, लेकिन किडनी रोगियों के लिए आइसक्रीम एक अच्छा ऑप्शन नहीं है, क्योंकि इसमें फास्फोरस की मात्रा काफ़ी अधिक होती है। हम आपको यही सलाह देंगे कि आप आइसक्रीम खाने से परहेज करें, इसकी जगह कुछ हेल्दी आइटम्स को अपने आहार में शामिल करें। दूसरा सवाल, ये सवाल किया है Imran Khan जी ने और उनका सवाल है, क्या 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर क्रिएटिनिन हानिकारक होता है? इमरान जी नहीं, 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर क्रिएटिनिन हानिकारक नहीं होता। एक स्वस्थ व्यक्ति का क्रिएटिनिन भी 1.1 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से लेकर 1.2 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक होता है। 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर मामूली तौर पर बढ़ा हुआ क्रिएटिनिन है। आप अपने आहार पर ध्यान दें, सही मात्रा में पानी पिएं और योग करें, इससे क्रिएटिनिन का स्तर जरूर ठीक हो जाएगा। चलिए अब आज के तीसरे सवाल की ओर चलते हैं। सवाल है, क्या किडनी रोगी ग्लूकोज पी सकते हैं? ये सवाल हमसे पूछा है राजा कुमार जी ने। राजा जी, ये निर्भर करता है आपकी रिपोर्ट्स पर, आपकी मेडिकल कंडीशन पर। अक्सर जिनका शुगर लेवल कम होता है उन्हें इसे लेने की सलाह दी जाती है। हाई डायबिटीज़ वालों को ग्लूकोज का सेवन नहीं करना चाहिए। आपको अपने रिपोर्ट्स के आधार पर डॉक्टर या डाइटिशियन से सलाह लेनी चाहिए। आप हमारे एक्सपर्ट से भी इस पर सीधी राय ले सकते हैं। यदि आप हमारे एक्सपर्ट से कोई भी राय लेना चाहते हैं तो सीधा आप हमारे हेल्पलाइन नंबर्स पर संपर्क कर सकते हैं।
आज का चौथा सवाल, क्या सनफ्लावर ऑयल ले सकते हैं? ये सवाल किया है जयश्री विश्वास जी ने। जयश्री जी, आपको बता दें किडनी रोगियों को सनफ्लावर ऑयल खाने में इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप ऑलिव ऑयल या मस्टर्ड ऑयल दोनों ही ले सकती हैं क्योंकि ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। आप चाहें तो इनका प्रयोग भी कर सकते हैं। और अब आज का आखिरी सवाल जो हमसे राजा कुमार जी ने ही किया है, सवाल है क्या किडनी रोगी चूड़ा खा सकते हैं? राजा जी, सवाल पूछने के लिए बहुत धन्यवाद। नहीं, किडनी रोगी चूड़ा नहीं खा सकते। दरअसल इसमें स्टार्च अधिक मात्रा में मौजूद होता है जो इसे किडनी रोगियों के लिए फायदेमंद नहीं बनाता, इसलिए आप इसका सेवन ना करें। तो ये थे आज के ज़रूरी सवाल जो आप लोगों ने पिछले हफ्ते हमसे कमेंट बॉक्स में किए थे। आशा है आपको अपने सभी सवालों के जवाब जरूर मिले होंगे। इसी तरह हमें अपने सवाल लिखकर भेजते रहें। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे नए सवालों के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, अपने घरों में रहें, आयुर्वेदिक जीवन शैली अपनाएं, योग करें, एक अच्छा पौष्टिक आहार लें। अगर आप या आपका कोई भी परिजन किडनी की बीमारी से पीड़ित है तो Karma Ayurveda में संपर्क करें और पाएं किडनी से जुड़ी हर समस्या का हल। Karma Ayurveda आज विश्व का जाना माना आयुर्वेदिक किडनी केंद्र है, जहां सिर्फ भारत से ही नहीं बल्कि कई अन्य देशों से किडनी रोगियों ने आकर अपने नए जीवन की पुनः शुरुआत की है, क्योंकि डॉक्टर पुनीत धवन के आयुर्वेदिक ज्ञान ने किडनी से जुड़ी उनकी हर परेशानी को जड़ से समाप्त किया है। आज ही Karma Ayurveda में संपर्क करें और पाएं आयुर्वेदिक उपचार से जुड़े सभी हल। क्योंकि डॉक्टर पुनीत धवन के आयुर्वेदिक ज्ञान ने किडनी से जुड़ी उनकी हर परेशानी को जड़ से समाप्त किया है। आज ही Karma Ayurveda में संपर्क करें और आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ें। Karma Ayurveda का पता और हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं। आप सभी के कमेंट्स हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। ऐसे ही जरूरी जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर हम जल्द ही फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और खुश रहें। कोरोना जैसी महामारी से बचने के लिए जरूरी सावधानी बरतें, सैनिटाइजर और मास्क का प्रयोग करें। धन्यवाद।